दोस्तों suzlon energy की बात करें, यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिनको एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। suzlon energy जिसने पिछले दिनों लोगों को बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है, पैसे लोगों के डबल हुए, लेकिन ये तेजी तो अभी ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर है, अभी बहुत बड़ी तेजी बाकी है और इसके पीछे है बहुत बड़ी वजह जिसको इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने suzlon energy में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आने वाले समय डेफिनेटली आप बहुत अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। तो यहाँ पे एक एक करके उन सारी संभावनाओं को तलाशेंगे और दूसरी कंपनियों के मुकाबले सुजलॉन क्यों मजबूत है और इसके अंदर क्या पोटेंशियल है कि ये आने वाले समय आपको एक मल्टीबैग रिटर्न दे सकता है, वो भी जानने की कोशिश करेंगे। बाजार की संभावनाओं को तलाशेंगे और आने वाले समय में कब तक हमें इसको होल्ड करके रखना वो भी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज B S E Sensex 63,416 के स्तर पर क्लोजिंग दी, जहां पे 446 पॉइंट की शानदार तेजी देखने को मिली, यानी 0.71% दौड़ा बी एस ई सेंसेक्स। तो काफ़ी शानदार, बहुत दिन के बाद आज बाजार ने एक ज़बरदस्त तेजी बताई क्योंकि लगातार बाजार दबाव में दिखाई दे रहा था, लेकिन आज बहुत शानदार बाजार की क्लोजिंग रही, लेकिन उतनी बड़ी तेजी एनर्जी सेक्टर में नहीं थी। निफ्टी एनर्जी में आप देख सकते हो कि बहुत ही कम तेजी थी, 24,284 के स्तर पे मात्र 0.24% की तेजी थी। तो जिस तरह से बाजार दौड़ा उतना फ़ायदा निफ्टी एनर्जी सेक्टर को नहीं मिला और नतीजा यह है कि सुजलॉन में भी तेजी उतनी ज़्यादा बन नहीं पाई। आप देख सकते हो कि स्टॉक की शुरुआत 14.05 पर हुई, यानी शुरुआत पॉजिटिव हुई। कल की क्लोजिंग 14 की थी, इंट्राडे में 14 का लो भी बना, यानी आप देख सकते हो कि पूरे दिन में गिरावट तो बिल्कुल नहीं हुई क्योंकि क्लोजिंग कल के क्लोजिंग के आसपास या इंट्राडे की ट्रेडिंग में लो जो हमने देखा है, लेकिन जो हाई है वो 14.40 का है। तो काफ़ी अच्छा स्टॉक दौड़ा भी, लेकिन ऊपर के लेवल से कुछ प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई और 14.10 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली, यानी 0.71% की तेजी के साथ में। तो देख सकते हो कि अभी भी कुछ बड़े फंड हाउस है जिन्होंने निचले लेवल से खरीदारी की, वो प्रॉफिट बुक करें और करना भी चाहिए। कम समय में अगर पैसे डबल हो रहे तो क्यों ना उसका फ़ायदा उठाया जाए। आप ये देख ही सकते हो कि पिछले एक साल के हिसाब से स्टॉक ने 117% का बम्पर रिटर्न दिया है। फाइव रुपीज़ के स्टॉक आसपास था साल भर पहले, और आप देख ही सकते हो कि बहुत ही बेहतर इसने रिटर्न दिया है लोगों को। अब यहाँ पे देख सकते हो कि suzlon energy के अलावा कुछ ऐसे स्टॉक है सेवन जिसमें वॉल्यूम में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई, जिसमें आप देख सकते हो कि suzlon energy नायका शामिल है। तो इन स्टॉक के अंदर जो वॉल्यूम है वो इशारा करिए कि ये स्टॉक आने वाले समय एक अच्छा रिटर्न दे सकते हैं, क्योंकि लोगों का रुझान स्टॉक की तरफ बढ़ने लगा है। वॉल्यूम का बढ़ना इस बात का इशारा होता है कि लोग अब उसमें खरीदारी करना पसंद करें, जिसमें आप देख सकते हो सबसे ऊपर suzlon energy आपको दिखाई देगा, उसके बाद Alok industries, Shri Renuka sugars, ICICI bank, HDFC bank, Nykaa और जीएमआर एयरपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, ये जो कंपनियां इनके अंदर काफ़ी अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है और इसमें जिस तरह से वॉल्यूम बढ़ रहा है उस हिसाब से लोग डिलीवरी बेस काम भी अच्छा कर रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं यहाँ पे।
अब यहाँ पे suzlon energy की बात करें, यहाँ पे देख सकते हो कि वॉल्यूम में ज़बरदस्त बढ़ोतरी है, करीब 14 करोड़ 16 लाख 19,391 को भी शेयरों का वॉल्यूम हुआ है। आप देख सकते हो कि ये जो वॉल्यूम है इसमें 46% की वृद्धि है पिछले दिन के मुकाबले, जहाँ पे 37.2% की वृद्धि थी डिलीवरी बेस्ड काम। तो ये आप समझ सकते हो कि डिलीवरी बेस्ड काम ज़बरदस्त बढ़ा है। अब एवरेज मंथली डिलीवरी बेस की बात करें 31.6% के आसपास है। तो जिस तरह से ये जो डिलीवरी बेस काम बढ़ रहा है, ये लोगों का कॉन्फिडेंस दिखा रहा है, यानी इसमें लोग खरीदारी करना पसंद कर रहे हैं। अगर आप suzlon energy में अगर निवेश करना चाहते हैं तो आपको डोजी कैंडल को समझना चाहिए, जिससे आपको पता चलेगा कि सुजलॉन में इस समय आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे जो बताया गया कि suzlon energy, यूनो मिंडा और तीसरा जो आप देख सकते हो एस्ट्राजेनेका फार्मा में देखें तो यहाँ पे तीन स्टॉक के अंदर फॉर्म डोजी और नियर डोजी पैटर्न बना हुआ है। तो यहाँ पे अगर suzlon energy की बात करें तो ये जो फॉर्मेशन हुआ है डोजी कैंडल स्टिक पैटर्न का, वो इस समय सजेस्ट कर रहा है कि अगर आपको इसमें निवेश करना है तो जो पोटेंशियल निवेशक है उनको क्लोजली मॉनिटर करना चाहिए स्टॉक को, उसकी अप डाउन को देखना चाहिए और आने वाले समय इसकी क्या संभावना बन रही है उसके बाद में ही आप डिसीजन लें, यानी एक बार इसकी डायरेक्शन को आप समझे उसके बाद में इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचें। इस लेवल पे स्टॉक है जहां से इसकी दोनों तरफ के डायरेक्शन भी बन सकते हैं, तो हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग भी हावी हो, तो इसलिए थोड़ा सा एक इसका डायरेक्शन आपको पता चले कि किस तरफ इसका मूवमेंट है, उसके बाद में इसमें निवेश के बारे में विचार करें आप। अब यहाँ पे एक जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है ऑफशोर विंड मार्केट 2028 का जो यहाँ पे डिस्कस किया गया, आने वाले समय ग्रोथ 2028 तक कैसी रह सकते हैं और उसके खिलाड़ी कौन रहेंगे, तो आपको जो इस लिस्ट में आपको दिखाई देगा तो डोंगाई ब्रिज दिखाई देगा, इसके बाद डोंग energy एएस और इसके बाद सुजलॉन ग्रुप दिखाई देगा। तो ये मार्केट के खिलाड़ी है इस समय और इंडिया से आपको suzlon energy दिखाई देगा बिल्कुल, जिसका कामकाज बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तो ये जिनकी है लगातार आप देखें 2028 तक के लिए ये आने वाले समय कंपनियां बाजार के खिलाड़ी बनकर उभरेंगे और सुजलॉन उसमें शामिल है जो वर्ल्ड के मार्केट के हिसाब से देखें तो। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है 2022 न्यू विंड energy सेक्टर के लिए जो कैपेसिटी जिससे बढ़ी है वो काफ़ी शानदार है, यानी बहुत तेज़ी से वर्ल्ड के अंदर विंड energy कैपेसिटी को पाया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ग्लोबल विंड energy काउंसिल की तरफ से जो रिपोर्ट पेश की गई है 2023 की, उसमें कहा गया कि 2022 तीसरा ऐसा साल है जिसने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया, करीब 78 गीगावाट की कैपेसिटी को ऐड किया ग्लोबली। तो यहाँ पे देख सकते हो कि 2022 में 906 गीगावाट की कैपेसिटी को पाया गया, जिसमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो 9% की आपको ग्रोथ दिखाई देगी। तो देख सकते हो कि लगातार विंड energy की इंस्टॉल कैपेसिटी बढ़ रही है पूरे वर्ल्ड के लेवल पे और इस बार सुजलॉन ने भी एक नया इतिहास रचा, उसने 20 गीगावाट की कैपेसिटी को पा लिया है। इंडिया की पहली ऐसी कंपनी में जिसने विश्व लेवल पे एक बड़ा कीर्तिमान स्थापित किया है। अब आप देख सकते हो कि सुजलॉन का शेयर जो 2008 में 375 के आसपास था, अब फोर्टीन ईयर में करीब 96 परसेंट टूट चुका है और इस समय आप इसमें खरीदारी करते हैं तो आने वाले समय आपको डेफिनेटली एक अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। कंपनी का मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा सुधर चुका है, seventeen thousand one hundred ninety four rupees का कंपनी का मार्केट कैप है। और एक्सपर्ट की राय है कि इस समय अगर आप खरीदारी करते हो तो आपको 18 से लेकर 30 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं, यानी दो से लेकर अगर आप आठ महीनों के स्टॉक को होल्ड करके रखते हैं तो स्टॉक 30 तक जा सकता है। स्टॉप लॉस आपको 7.30 का लगाना है और उसके बाद इसमें बने रहना है, तो आने वाले समय आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा क्योंकि फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत हुई है। पहले के मुकाबले कंपनी के ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है और लगातार बिजनेस मिल रहा है, कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आ चुकी है। तो ऐसे में बैलेंस शीट जिस सुधरी है वो ये इशारा करेगा suzlon energy में कमाल कर सकती है। अब चलते कुछ बड़ी डील की तरफ से, जिस हिसाब से देखें तो यहाँ पे आज ये प्रॉफिट बुकिंग की वजह से स्टॉक थोड़ा नीचे भी आया और तेजी भी बनी। तो अब सुबह नौ बजकर चौंतीस मिनट पर फोर्टीन पॉइंट टू जीरो की प्राइस से twenty lakh thirty two thousand शेयरों की शानदार खरीदारी हुई, लेकिन उसके बाद नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर फोर्टीन पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से फिफ्टीन लाख सिक्स थाउजेंड शेयरों की फिर से एक प्रॉफिट बुकिंग हुई। उसके बाद नौ बजकर उनसाठ मिनट पर थर्टीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से इलेवन लाख इलेवन थाउजेंड शेयरों की फिर से एक बिकवाली हुई। उसके बाद देख सकते हो कि दो बजकर चौदह मिनट पर फोर्टीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से सेवनटीन लाख एटीन थाउजेंड शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। तो फिर दो बजकर उनतीस मिनट पर फोर्टीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से टेन लाख थर्टीन थाउजेंड शेयरों की फिर से बिकवाली हुई। उसके बाद तीन बजकर अट्ठाईस मिनट पर फोर्टीन की प्राइस से नाइनटीन लाख एटी वन थाउजेंड शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। तो दबाव दोनों तरफ का दिखाई दे रहा है। एक तरफ से देखें तो प्रॉफिट बुकिंग भी हो रही है, लेकिन लोग अच्छी खासी खरीदारी भी करें और इसीलिए देखें तो इस समय आपको बाजार में इस बैलेंस बनता हुआ दिखाई देगा। अब यहाँ पे अगर हम suzlon energy के पिछले पाँच साल की प्रदर्शन को देखें दूसरी बीएसई इंफ्रा कंपनियों के साथ में मिड कैप, तो आपको समझ आएगा सुजलॉन ने बहुत बेहतर प्रदर्शन किया है। देख सकते हो suzlon energy फाइव ईयर के हिसाब से फोर्टीन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई इंफ्रा इस दौरान सिर्फ एट परसेंट का ही पॉजिटिव रिटर्न दे चुका है और बीएसई मिड कैप में ट्वेल्व परसेंट की तेजी बनी है। तो विनर आपको सुजलॉन दिखाई देगा। थ्री ईयर की बात करें तो सुजलॉन ने फोर्टी एट परसेंट का जबरदस्त रिटर्न दिया। इस दौरान बीएसई इंफ्रास्ट्रक्चर में ट्वेंटी नाइन परसेंट की तेजी बनी है और मिड कैप ने ट्वेंटी एट परसेंट की दौड़ लगाई है। तो थ्री ईयर के हिसाब से भी विनर आपको suzlon energy ही दिखाई देगा। वन ईयर के हिसाब से देखो सुजलॉन का जो रिटर्न है वन हंड्रेड थर्टीन परसेंट जबरदस्त है, जबकि बीएसई इंफ्रा ने ट्वेंटी फोर परसेंट की तेजी बताई है, बीएसई मिड कैप ने थर्टी परसेंट की तेजी बताई है। तो वन ईयर के हिसाब से भी आपको विनर suzlon energy ही दिखाई देगा। थ्री मंथ की बात करें सुजलॉन ने एट्टी सिक्स परसेंट का जबरदस्त रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई इंफ्रा में टेन परसेंट की तेजी थी और बीएसई मिड कैप में ट्वेंटी परसेंट की तेजी थी। तो थ्री मंथ के हिसाब से भी सुजलॉन का ही रिटर्न सबसे शानदार है। वन मंथ की बात करें सुजलॉन ने फोर्टी वन परसेंट का जबरदस्त रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई इंफ्रा में थ्री परसेंट की तेजी थी और बीएसई मिड कैप में फाइव परसेंट की तेजी थी। तो वन मंथ के हिसाब से भी सुजलॉन ही विनर है। ईयर टू डेट के हिसाब से suzlon energy का रिटर्न थर्टी थ्री परसेंट है, जबकि बीएसई इंफ्रा का मात्र थ्री परसेंट है। और बीएसई मिड कैप की बात करें यहाँ पे उसका रिटर्न ट्वेल्व परसेंट है। तो ईयर टू डेट के हिसाब से भी बिल्कुल विनर suzlon energy है, यानी पिछले पाँच साल से लगातार अपनी पेयर कंपनियों की तुलना में सबसे शानदार रिटर्न सुजलॉन ने दिया है और मिड कैप के मुकाबले भी बेहतर रिटर्न दिया है। तो क्यों ना इसमें दाव लगाया जाए जब लगातार अच्छा रिटर्न दे रही है और कंपनी के फ्यूचर प्लान काफ़ी अच्छे हैं। तो ऐसे में ये मल्टी बैगर बनेगा और इसको आने वाले समय इसके जो टारगेट है वो आपको चौंका देंगे।
तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक तरह से ये लॉटरी का टिकट साबित हो सकता है। बिल्कुल इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.